हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी और हेल्दी झटपट बनने वाला ये नाश्ता, जो हम गेहूं के आटे से बनाएंगे, इसलिए ये हेल्दी बनेगा। बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट ये नाश्ता खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए मज़ेदार, हेल्दी और झटपट नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो ये मज़ेदार सा नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गेहूं का आटा। तो मेरे पास ये गुथा हुआ गेहूं का आटा था तो मैंने इसको यूज़ कर लिया है। अगर आप चाहें तो आटा आप तुरंत भी गूँथ कर ले सकते हैं, लेकिन आटे में थोड़ा नमक ज़रूर डाल लें। मेरे पास जो ये आटा रखा है इसमें थोड़ा नमक डला हुआ है, यानी कि मैं जब भी आटा लगाती हूँ रोटी का तो थोड़ा सा नमक डाल के लगाती हूँ। इसको रख देते हैं साइड में और यहाँ लेते हैं एक बाउल। बाउल में डालेंगे उबले हुए आलू। तो ये दो बड़े साइज़ के आलू हैं जिसको मैंने उबाल के ठंडा कर लिया और उनको कद्दूकस कर लिया है। आलू को आपको यहाँ पर कद्दूकस करके लेना है जिससे कि इनमें कोई भी चंक्स ना रहे और हमारा नाश्ता बिल्कुल भी ख़राब ना हो। तो यहाँ डालेंगे हम इसमें आमचूर पाउडर, यानी कि ड्राई मैंगो पाउडर। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यहाँ चाट मसाला भी डाल सकते हैं। दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च अगर नहीं है तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे जीरा, साथ ही साथ डाल देंगे हींग। हींग का फ्लेवर इस नाश्ते में बहुत अच्छा आता है और हींग डाइजेशन के लिए भी बेस्ट होती है। थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ये नाश्ता हमारा जितना चटपटा बनेगा खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो साथ ही डाल देंगे हरी मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं या टोटली स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ हमारा मिश्रण बनके तैयार है। तो एकदम चटपटा सा और खट्टा सा हमारा ये मिश्रण रेडी हो चुका है। इसको भी साइड में रखते हैं। यहाँ एक बाउल में डालेंगे हम चार से पाँच चम्मच गेहूं का आटा। इस रेसिपी को हम टोटली गेहूं के आटे से बनाने वाले हैं, ये बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेगा। इसमें डाल देंगे चिली फ्लेक्स, साथ ही साथ डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसमें आप हरा धनिया ज़रूर डालें, ये नाश्ता देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और यहाँ हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जिससे कि हमारे नाश्ते में कलर बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग आए। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक बैटर बनाएंगे, यानी कि इसकी हमें एक स्लरी बनानी है। तो पहले हम इन सारी चीज़ों को सूखा ही मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे यहाँ हम थोड़ा सा पानी। एक साथ सारा पानी नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। हमें ये हमें ये बैटर लम्स फ्री बनाना है, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनके तैयार होगा। तो देखिए बैटर बनके तैयार हो चुका है। चलिए इसको भी रख देते हैं साइड में।
और यहाँ मैंने ले लिया है ये आटा। तो आटा को आप जब भी रखें, बचा हुआ आटा आपके पास है, आप उसको जब भी रखें तो आटे पे थोड़ा घी लगा दें, देसी घी, जिससे कि आटा काला नहीं पड़ता है। तो ये मेरे पास एक लोई, मतलब जो रोटी बनाते हैं उसकी दो लोई के बराबर ही आटा था, तो मैंने इसको एक ही बार में बेल के तैयार कर लिया है। तो इसको हमें बेल लेना है। इसको आप किसी भी शेप में बेल लीजिए, लेकिन इसको रोटी जितना पतला बेलना है। आप इसको किसी भी शेप में बेल लीजिए, डजेंट मैटर, क्योंकि हमें इसके जो एजेस हैं वो कट करने हैं। तो किनारियों को हम कट कर देंगे। तो आप किसी भी पिज़्ज़ा कटर या नाइफ़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। किनारियों को कट करके हमें इसका एक रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप बना लेना है। और यहाँ ले लेना है अपना मिश्रण आलू का, एकदम चटपटा सा जो हमने बना के तैयार किया है। और इसको हम स्पून की मदद से या फिर आप चाहे तो हाथ से या फॉक से भी इक्वली फैला सकते हैं। अगर आप और ज़्यादा चटपटा या फिर खट्टा मीठा पसंद करते हैं तो आप इसमें टमाटो केचप और हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी लगता है। जब इसमें आलू का मिश्रण अच्छे से चारों तरफ बराबर से फैला लेंगे, उसके बाद हम इसको ऐसे उठाते हुए इसको रोल करेंगे। तो यहाँ पर हमें इसको टाइटली रोल करना है, इसमें बीच में बिल्कुल भी एयर नहीं रहनी चाहिए। तो जितना अच्छे से ये टाइटली रोल होगा उतना ही अच्छा हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। तो देखिए इसको ऐसे रोल करते जाना है और इसके बाद ये जो किनारे हैं इनको भी ऐसे हथेली से चिपका देना है। उंगलियों की मदद से इनको अच्छे से चिपका देना है, जिससे कि आलू का मिश्रण बाहर ना निकले। तो यहाँ रोल बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। तो यहाँ लेंगे एक चाकू और चाकू की मदद से हम बिल्कुल बराबर साइज़ के कट्स लगा लेंगे। अभी हमें यहाँ नाश्ता कट नहीं करना है, अभी मैं सिर्फ एक इंच की दूरी पर कट्स लगा रही हूँ, जिससे कि नाश्ता हमारा एकदम इक्वल बनेगा। तो कट्स लगाने के बाद अब हम इसको काट लेंगे। कट्स लगाने से नाश्ता एकदम बराबर साइज़ का बनता है। तो हम इसको काट लेंगे। देखिए कितने आसानी से सारे पीसेस अलग हो रहे हैं, यानी कि बहुत अच्छे से कट रहा है। तो ऐसे ही काट लेंगे सारा नाश्ता और उसके बाद एक पीस उठाएंगे, उसको ऐसे हथेली पे रखेंगे और ऐसे प्रेस करेंगे। तो प्रेस करने से ये थोड़ा चपटा हो जाएगा और ये अपना शेप ले लेगा। इसको आप थोड़ा पतला ही रखें, जिससे कि सेकने के बाद ये एकदम क्रिस्पी रहेगा। अगर मोटा रहेगा तो अंदर से थोड़ा सा कच्चा रह जाएगा। इसी प्रकार से हम दूसरा पीस भी लेंगे और उसको भी ऐसे हथेलियों से प्रेस करेंगे और नाश्ता फटाफट से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ इसी प्रकार से हमने सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो आप देख सकते हैं और आप इसकी थिकनेस भी चेक कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है और बहुत पतला भी नहीं है। सिकने के बाद बहुत क्रिस्पी होने वाला है।
एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे और ये बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर लेते हैं, परफेक्ट है। तो इसमें डालेंगे एक पीस, इसको डिप करेंगे। डिप करने के बाद जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम एक एक पीस ऐसे ही डिप करते हुए ऑयल में डालते जाएंगे। तो ऑयल जो है वो बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए और बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इस नाश्ते को हम शैलो फ्राई करने वाले हैं। ये नाश्ता गेहूं के आटे से बना है तो बहुत ज़्यादा हेल्दी है। बच्चे हो या बड़े, ये सबको बहुत पसंद आएगा। बच्चे इसको कितना भी पेट भर के खाइए बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि ये इसमें टोटली गेहूं के आटे का इस्तेमाल हुआ है जो कि हेल्दी होता है। तो उम्मीद करती हूँ आज का मज़ेदार वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ सारा नाश्ता उलट पुलट कर सेक लेना है और जब नाश्ते में एकदम टेम्पटिंग सा कलर आ जाएगा, यानी कि हमारा नाश्ता सिक चुका है, क्रिस्पी हो चुका है, तो हम इसको एक छलनी में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है देखने में। तो चलिए फटाफट से नाश्ता हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। कितना ज़्यादा क्रिस्पी और टेम्पटिंग नाश्ता बनके तैयार है। यकीन मानिए ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप चाहे तो इसको सुबह चाय के साथ या शाम की छोटी-मोटी भूख के लिए भी बना सकते हैं। जब भी बच्चे कुछ बनाने के लिए कहें तो आप इसको झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये हेल्दी और मज़ेदार सी रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। मैं फिर मिलूंगी एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Bye bye and take care.